तो जैन एवरिवन कैसे आप सबी लोग आयोप सबी लोग अच्छे होगे मस्त होगे और आपको पता ही होगा कि UPSI की DVPST आपकी 25 से स्टार्ट होने वाली है तो DVPST में कौन-कौन से important document लगेंगे मैं आप बिरुकुल आ चुका हूँ यह DV की checklist है जो 2018 के constable में यहाँ पर आप देख सकते हैं यूपी प्लिस कौनस्टेबल सिविल पुलिस कौनस्टेबल पीएसी 2018 की यह DV की checklist है जो आपको आज किस वीडियो में पता चलेगा उसमें कौन-कौन से important documents मांगे गए थे इनके इलावा अगर आपके पास एक भी documents नहीं हुआ तो आपको DV PhD से बाहर भी किया जा सकता है या फिर कोई भी documents incomplete हुए तो आपको general category में डाल दे जाएगा so documents कौन-कौन से होने चाहिए और किस date की होने चाहिए और क्या-क्या documents लगने वाले फोटो कितनी लगे कि सब कुछ A to Z पता चलने वाला है विडियो स्टार्ट करने पर एक छोटी सी केस्टों को जिन्हों ने अभी तक चलो सब्सक्राइब ने किया चलो सब्सक्राइब कर लीजेगा पास वें बैल आकन को भी प्रस कर दिए जिससे भी को न्यूव हुआ था यह कॉंस्टेबल का और 2019 में भी हुआ था तो उसमें डीवी में क्या क्या आए था यहां पर उमित्वार का यहां पर आपका नाम लिखा होगा फुल नेम फादर का नेम रोल नमबर आपका और रिष्टेशन नमबर जो SICUP करके था यहां पर आओगा सबसे पहले most important document photo युक्त पहचान पत्र यानि कि photo युक्त पहचान पत्र के बात करें तो एक identity proof identity proof में आपको क्या क्या लेके जाना होगा अगर आपके पास identity में आधार कार्ड है तो आधार कार्ड भी लेके जा सकते हैं pen card है तो pen card भी लेके जा सकते हैं डील है यानि driving license है तो इन तीनों में से water ID card भी है तो भी आप लेके साथ लगते हैं यानि चार चीजे मैंने बता दी अधार card, pen card, driving license और water ID यानि कि एक आपके पास ID card होना चाहिए इसमें कि आपकी photo सही होनी चाहिए आपका नाम, आपके फादर का नाम, आपके डियो भी ये चारो चीजे आपकी सही होनी चाहिए इसकी आप original भी लेके जाएगे कि सारे documents आपके पास बचपन से लेके अभी तक यानि कि आपके चाहिए अगर sports का भी certificate बनाओ तो भी आप DV के time लेके जाएगा आपने NCC किया हो तो भी लेके जाएगे, आपने O level, triple C, कुछ भी किया हो जो भी आपके documents हैं सारे original लेके जाने हैं साथ ही सभी documents की दो-दो photocopy यानि की दो-दो set करके जाना है उस photo ID को राजप्रति अधिकारी यानि gadgeted officer से signature करना है आप दो minutes के लिए बात कर लेते हैं, gadgeted officer होते हैं, MBBS doctor हो गए आपके MBBS जो government मेरे कहने का मतलब यह है, कि जो भी आपके जिला इस्पताल, अगर आप गाओं में रहते हैं जिला इस्पताल होगा, city में भी रहते हैं, तो आपको government hospital वहाँ पे होते ही है या फिर private doctor में MBBS doctor से आप लोग signature करा सकते हैं, वो 10-50 रुपे जो लेंगे आप लोग MBBS से करा सकते हैं या फिर किसी government school के principal से signature करा सकते हैं, या फिर DSP rank के अधिकारी से आप करा सकते हैं, या तैसिलदार से तो ये 4-5 name मैंने बता दिये थे, ये सारे gadgeted officer होते हैं, gadgeted officer का मतलब होता है, राजपति अधिकारी जो यानि की उच रैंक के अधिकारी कोई राजपति अधिकारी कहा जाता है next documents की बात करने, domicile, जो UP से बिरौण करते हैं, यूकि ऐसा तो हैने कि जो UP SI का जो DBPHT होगा सिर्फ उसमें UP के candidates होंगे, उसमें बाहर के राजपतान, बिहार, MP के भी बच्चों का भी selection हुआ है, तो बाहर के भी लोग आएंगे तो जो UP के हैं, उनके पास UP का domicile होना जरूरी है, जिन्होंने, क्योंकि जब आपका admit काड़ाएगा, तो उसमें साब साब लिखा होगा, are you place in UP? तो yes and no लिखा होगा, आपके पास UP से अगर आपने पहले form fill up किया होगा, तो आपके आँगे yes लिखा होगा, तो आपको domicile दिखाना मस्ट होगा, आपको पता ही है कि इसके जो form भरे जा रहे थे, तो 15 जून, 15 जून 2021 इसकी last date रखी गए थी form की, क्योंकि COVID की वज़े से पहले एक मेना बढ़ा फी 15 दिन बढ़ा, तो 15 जून 2021 से पहले का आपके पास domicile होना चाहिए, उसके बाद का domicile अगर आप पे कारवाई हो सकती है, यानि कि 15 जून 2021 से पहले का domicile आपके पास होना चाहिए, उसकी भी एक photocopy, यानि जो भी सारे डाकुमेंट्स की photocopy और सभी डाकुमेंट्स को gadgeted officer यानि राजपती अधिकारी से signature करा लीजेगा, बात कर लेते OBC, अगर आपने OBC से form, category से form fill up किया के भी, जो other states के लोग हैं, वो general में count होंगे, उनको ना तो domicile लेके आने जरूरत है, ना ही कोई cast certificate, अगर आपके states का आपके पास अगर domicile बना तो लेके आ सकते हैं, otherwise लाने की को जरूरत नहीं है, यानि कि जो आपके general category हो गए, जो UP के बता रहा हूं, UP, OBC, SC, HT और इस ब करानी है, सभी photocopy को राजपती अधिकारी यानि gadgeted officer से signature करा लेना है, MBBS gadgeted officer से करा लीजेगा, बहुत ही सही रहेगा, अगर आपने ex-serviceman है, तो राजपती अधिकारी दोरा, प्रमारी च्छायपती की मूल लिवाहन, प्रमारी च्छायपती की मूल लिवाहन, प्रमारी च प्रमार्पत विग्यापर उनले की निराजप्रारूप में है, यानि कि जब आप लोग का notification जारी किया गया था, तो उसमें freedom fighter का एक format दिया गया था, कि आप लोग freedom fighter है, तो उसको भी आप लोग राजपती अधिकारी से आपको signature कराने होगे, यानि self-attest कराने होगे, अगर कि आप लोग को दो-दो सेट लगा लेने हैं, एक सेट आपके वहाँ पर जमा हो जाएगा, original कोई भी document नहीं जमा होगे, students का doubt ये भी आते हैं, original document जमा हो जाएंगे, तो original document नहीं जमा होगे, सिप आपकी photo copies जो भी होगी, वहाँ पर जमा हो जाएगी, बात कर लेते अगर आ आप लोग सेट लगा करके, आप लोग photo copy करा करके, राजपते यतिकारी से signature करा लिजेगा, अब बात कर लेते हैं, जो main documents की है, 10th की mark sheet आपको लेके जानी है, original भी, साथ है photo copy की, मैं पहले से काफी बार बोल चुका हूँ, आपको दो-डो documents लेके जाने है, original भी आपको लेक जाएंगे, तो कोई भी मांगेगा, हो सकता है, कोई documents, आपका खराब हो जाए, बारी सो जाए, कुछ भी हो सकता है, तो इसलिए दो-दो photocopy करके रख लीजेगा, और साड़े documents की photocopy को gadgeted officer से signature करा लिजेगा, वो लोग जाएगा, आप इतना बोलिए जाके, कि सर मेरा UPSI म DVPST लगा हुआ है, तो वो आपके इतना ही बोलने में, आपके gadgeted officer जो भी होते, उन्हें पता होता है, क्योंकि उनका काम यह होता है, हर बार भरती आती, ऐसा तो नहीं, first time vacancy है, तो वो लोग gadgeted officer signature करा देंगे, आप लोग करवा लिजेगा, पहले बात कर लें, 10th की mark sheet आपक आप लोगों को भी लेके आनी है, साथ में फोटो, आप लोग फोटो कॉपी भी दो दो करा लिजेगा, अब इसमें, क्योंकि UPSI के तो इसमें graduation की degree और graduation की degree आपकी इसमें लेके जानी होगी, अब students का doubt आएगा हो, कि sir में पास तो degree नहीं है, mark sheet है, तो मैं आपको dear बता 2017 में जब UPSI का DV PhD कराये गया था, तो उसमें सिफ degree ही valid मांगी गई थी, कुछ students के पास degree नहीं थी, तो provisional degree college से आप लोगों मंगाई थी, क्योंकि provisional degree आपकी तुरंद निकाल आती है, और वो 6 मैने के लिए, यानि 6 मन तक के लिए valid होती है provisional degree की, तो हो सकता कि जब आप degree और mark sheet दोनों लेके जाएगा, बाकी भगवान के उपर है, उनलों के उपर है, क्योंकि 2017 में तो degree ही valid की गई थी, mark sheet से valid नहीं किया गया, जिनके पास mark sheet नहीं थी, तो उनको ऐसा नहीं था, sorry degree नहीं थी, उनको टाइम दिया गया था, एक अपते तक का, तो college के तरफ से उनक को issue करा दी गई थी, तो सभी का हो गया, कोई भी degree से बाहर नहीं हुआ था, लेकिन अगर आपके पास degree है, college से आप लोग बात कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है, time बल्कुल बचा नहीं हुआ है, degree और provisional degree में से कोई दोनों में से कोई एक होनी चाहिए, यानि कि degree और mark sheet लेके जा सकते हैं आप लोग, और main degree और provisional degree है आपके लिए, बात कर लेते हैं, अगर आपने tutorial आरवी में job की है, तो आपको उसका चाहिपती, यानि कि जो भी आपका identity card है, वो आप लेके जाके photo copy कराके, राजपती अधिकारी से कराईएगा, signature, NCC आपने की है, तो मूल NCC B पर्मानत पत्र अगर आपके पास है, तो राजपती अधिकारी से उसका भी NCC पर्मानत पत्र को आप लोग photo copy कराईगा, ओ लेवल अगर आपने की है, तो जो उसका पर्मानत पत्र आया होगा, उसको भी आप लोग राजपती अधिकारी से signature कराईगा, यह सारी आप चीज नहीं कुछ लोग अप्सेंट भी होएंगे उनमें यहां नॉट्स वेरिफाइट कर दे जाएगा जो लोग यहां पे होंगे वेरिफाइट कर दे जाएगा यह बुलकुल ओफिशल कॉपी है जब आप लोग का डीवी पेस्टी कराया जाएगा तो यह फॉर्मेट जो भी आप लोग खुद फिलप करते रहेंगे जब आप लोग की डीवी यानि डाकुमेंट चेक हो जाएगे तो वन वाइवन आपकी हाइट ना पी जाएगी हाइट अगर आपकी साही निकलेगी तो आपको चेकलिस्ट यहां पे आपकी हाइट यहां पे लिख दी जाएगी फिर आप लोग लिए चेस्ट नहीं मिजर्ग की मेंड किया जाता है सिर्फ मेल कंड्रेक्स का चेस्ट मापा जाता है तो उनका चेश्ट जितना भी निकले गा असी या फिर बेदी जो भी 80-85 लिख दे जाएगा यहाँ पर फिर पिर डेट और signature कराये जाएगा इसका मतलब यह होगा यहाँ पर आप दे सकते हैं लिखा भी है यहाँ पर signature of panel members के signature यहाँ पर कराये जाएगे यह सारी आपको अगर आपको यह list चाहिए तो आपको वीडियो के description में telegram channel के link मिल जाएगी वहाँ से click करके telegram channel को join हो जाएगा वहाँ पर आप यह list देख सकते हैं यह सारी list आपको मिल जाएगी क्योंकि यह constable की है तो इसमें दो चीजे नहीं हुई है क्योंकि जब 2018 में EWS launch नहीं हुआ था यानि EWS अपने यूपी में लागू नहीं हुआ था तो EWS वाला इसमें नहीं है साथ ही आपके graduation वाला नहीं है यानि बाखी दोनों के इलावा बाखी हर चीज आपको इसमें लेके जानी होगी बात कर लेते फोटो की फोटो भी आपको लगबग पांच फोटो तक लेके चले जाएगा यूखी हो सकता है दो से तीन तो आपके form फिल अप करने में भी हो सकता है एक दो गिर गिरा जाए लिगे इसलिए पांच फोटो तक लेके जाएगा फिर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है पांच फोटो ले लीजेगा बाकी आपको सारी विरस्ता वहीं पर मिल जाएगी बाकी गैजिटेट ऑफिसर सिगनीचर रा लीजेगा सारे डाकुमेंट्स जो भी आपने बचपन से लेके अभी तक जितने भी डाकुमेंट्स है सारे ओरिजिनल डाकुमेंट्स सारे ओरिजिनल डाकुमेंट्स लेकर जाएगा और दोनों जो फोटो कॉपी अलग-अलग सेट बनेगा उन सभी को गेजटेट आफिस से सिगनेचर करा लीजेगा पचास से सो रुपए लेंगे किसी भी जिला श्पताल से या फिक जो भी गौर्णमेंट हॉस्पिटल लो प्राइवेट डॉक्टर जाएंगे तो नॉर्मल सी बात है प्राइवेट डॉक्टर की मुह दिखाई ही आपको पता ही होगा आपके 500 से 600 रुपए ले ले लेते हैं आपके प्राइवेट डॉक्टर तो आप लोग गौर्णमेंट जो भी हॉस्पिटल है वहाँ जाएगा 100 रुपए में क्योंकि वहाँ बे प्यून लोग होते हैं 50 से 100 रुपए में आप लोग का ये काम कर देंगे बाकि अगर आपका कोई डाउट हो तो कमेंट में ज़रू बताएगा आप लोग की DVPHT किस डेट को लगी है और आपके कितने नंबर हैं कमेंट सेक्शन में ज़रू बताएगा और आपके कोई भी डाउट रह जाते हैं DVPHT के लिए के कमेंट सेक्शन में ज़रू चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं न्यू विकेंसी अप्डेट के साथ तब तक के लिए जय जय वाद बंदे मात्रम